गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों। बेटा देखिए Exercise -14 का CLASS-8TH का क्वेश्चन 3, इसमें write and, uh, write in exponent form, exponent form में करना है। तो देखिए क्या करेंगे, इसमें, uh, थर्ड वाला दिया गया है इस तरीके से। देखिए 1 2 3 4, तो क्या करेंगे, we know that a power m into a power n बराबर a power m plus n होता है, सभी मीन्स पावर को ऐड कर। देखिए 2 से 2 माइनस कैंसिल हो गया, 3 2 5 हो गया। ऐसे भी कर सकती है, सबको एक साथ ऐड कर दो तो कितना हुआ, 4 3 7 माइनस टू इक्वल टू फाइव। इसी तरीके से नेक्स्ट दिया गया है आपका, आपका 3 पावर, अ, लेकिन बेस सेम होना चाहिए। देखिए बेस 5 5 5 5 ही है, यहाँ 4 4 4 4 है, तो क्या करेंगे 3 7 and 2 10 to 12 minus five equal to seven आया। आप देखिए क्वेश्चन नंबर 4 को, क्वेश्चन नंबर 4 में क्या करना है, express in the five six five six one as power of 3, इसको पावर 2 करना है, इसको 2 करना है, इसको 1.4 करना है। तो देखिए बच्चों क्या किया मैंने, एक्सप्रेस इसमें एज पावर 3 कर दिया, तो इसका फैक्टर कर लिया, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, ये फैक्टर कर लिया, 8 टाइम है, 3 पावर 8 हो गया। इसी तरीके से 2 पावर 4 इसका फैक्टर किया तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 टाइम्स हो गया, इसका मैंने 10 टाइम कर दिया। एक्सप्रेस 2 पावर तो 2 पावर 8 हो गया। इसी तरीके से प्राइम फैक्टर करना, प्राइम फैक्टर मीन्स इसका फैक्टर करना है, जो भी हो आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो 2 into four hundred three into two into two into two into three into seven, इस तरीके से आप करते हैं। इसको और अलग तरीके से एक साथ दूसरे तरीके से भी कर सकते थे। नेक्स्ट देखिए इसी तरीके से बच्चों आप कोई बी पार्ट करना है, बस ए और बी पार्ट सभी के। देखिए ए आप बी सी कोई पार्ट 3 करिए, 2 पार्ट, और बाकी आप प्रैक्टिस के लिए अगर ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं तो और अच्छा है। तो देखिए सॉल्व करना है 6 नंबर। देखिए ए ए ए, तो देखिए 3 3 6 और 2 8, तो 8 हो गया। या आप ऐसे कर सकते हैं 3 2 5, देखिए सॉरी ए बेस को सेम है, देखिए एट ए थ्री और 2, तो a power 5 b cube upon upon 5, तो देखिए ए से ए कैंसिल हुआ, बी पावर क्यूब हो गया। अब इसी तरीके सी वाले को देखिए क्या करेंगे, सभी को ऐड कर देंगे, तो 2 2 4 में 3 सब्ट्रैक्ट करेंगे 1 आएगा, और पावर माइनस थर्टीन है तो क्या करेंगे, थर्टीन वन जा थर्टीन, ए पावर माइनस थर्टीन हो गया। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपान ए पावर थर्टीन। इसी तरीके से बच्चों 4 है ना, तो इधर देखिए a power m divided by a power n, sorry a power n बराबर a power m minus n, subtract कर देंगे तो माइनस फोर और माइनस फाइव, तो माइनस माइनस प्लस हुआ, फोर माइनस फाइव, सब्ट्रैक्ट करेंगे इलेवन इलेवन पावर वन, तो अलेवन, अ, टू वन जा टू, अलेवन पावर टू आया। इसी तरीके से सेवन नंबर, सेवन नंबर में सिंप्लीफाई दिस, तो थ्री पावर टू, टू टू या फोर, देखिए थ्री टू या सिक्स, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो सीधे हो गया। एक फार्मूला होता है a power m to the power n बराबर a power m into n.
तो कर देंगे थ्री टू या सिक्स हो गया, तो माइनस माइनस प्लस सिक्स हो गया। इसी तरीके से आपका देखिए two power seven power minus two and two power minus seven. तो देखिए इसको कौन सा बड़ा है, तो देखिए इसको one upon seven, one upon seven, देखिए तो सेवन सेवन या forty nine, one twenty eight. तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये बड़ा होगा, means two power seven power two, means इसका जो पावर है देखिए माइनस टू बड़ा होता है, माइनस सेवन माइनस टू बड़ा होता है, जिसकी पावर ज़्यादा होगा वही नंबर मोस्टली बड़े होते हैं। Therefore seven power two is the greater than two power minus seven. इसके बाद बच्चों देखिए क्वेश्चन नंबर इसी का बी पार्ट है, कंपेयर करना है। फाइव और थ्री है तो ऊपर ले गए तो देखिए फाइव फाइव या twenty five, one twenty five, already ये ग्रेटर होगा, one twenty five means five power minus three is greater, okay. फिर इसके बाद है find the value of x. देखिए कंपेयर हो गया, एक्स की वैल्यू फाइंड करना है। देखिए इसको ट्वेंटी वन, इसको भी ट्वेंटी वन करेंगे तो ये क्या होगा, twenty one into twenty one factor के थ्री हुआ। बेस आर सेम, यहाँ लिखेंगे बेस आर सेम, और बेस आर सेम है तो बच्चों क्या करेंगे, एक्स इक्वल टू थ्री आ गया। सेम सिमिलर ऐसे करेंगे टू थ्री फोर, तो यहाँ पे क्या करेंगे थ्री पावर फोर हो गया, ऊपर गया माइनस फोर हो गया। तो बेस आर सेम, देखिए बेस आर सेम मतलब थ्री थ्री है तो टू एक्स माइनस फोर, उस तरफ गया two power four minus two आया। तो इस तरीके से बच्चों ये एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। अब देखिए यहाँ पे रेडिकल्स क्या होते हैं। दस, the suppose n positive integer greater than one and let a and b are the two number of such that b x बराबर है, तो we can write in this form. ठीक है बच्चों, इस तरीके से इसके रेडिकल के बारे में इसके एग्जाम्पल कर लीजिए। इसके बाद बच्चों देखिए express the exponent form, exponent form में कन्वर्ट करना है, क्या करेंगे इसको देखिए रेडिकल्स हैं, हम हटाएंगे तो वन अपान टू हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से और भी क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो देखिए एक्सपोनेंट ऑफ द पॉजिटिव, इसके पॉजिटिव क्या होते हैं, ये पावर एम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसको मैं आपको बताऊंगा अभी। तो देखिए ये लॉ ऑफ एक्सपोनेंट रेडिकल, ये वेरी इंपॉर्टेंट, ये सभी कर लीजिएगा। इसके बाद सिंपल, अ, एग्जा-, सम एग्जांपल्स दिए हैं, आप कर लीजिएगा। आते हैं नेक्स्ट, देखिए एक्सरसाइज करते हैं।